कि नमस्कार प्यारे बच्चों इन्वर्स ट्रिगनोमेट्रिक फंक्संस वाले चेप्टर में से एक कॉस्टन है हमारे लिए जो कि बहुत ही अच्छा है कॉस्टन क्या है कि इफ साइन साइन इंवर्स वन अपॉन फाय प्लस कॉस्टन इन्वर्स एक्स इक्वल टू अगर वन हो तो बताईए फैंड दे वैलू आफ एक्स एक्स का मान क्या होगा आईए प्यारे बच्चों इसे फैंड करते हैं यहा है लिखेंगे we have मतलब हमारे पास है क्या है हमारे पास कि sine sine inverse one upon five plus cos inverse x equal to one प्यारे बच्चों जब आप sine को उधर वेजोगे तो ध्यान दिजिएगा sine inverse one upon five plus cos inverse x equal to जब sine इधर गया तो sine किसका हो गया sine inverse में बदल गया कि sine inverse one और प्यारे बच्चों sine inverse one upon five तो है ही plus क्या चल रहा है हमारे पास cos inverse x equal to आप इसको क्या लिख सकते हो side में लिख लो कि sine inverse तो है sine में one कितने की value होती है साब कि sine pi by two की इस condition में आप इससे इसे cancel कर दो के क्या आ जाएगा pi by two इसका मतलब क्या लिखोगे कि sine inverse sine pi upon two तो हमारे पास क्या बच्चा देखिएगा कि sine inverse one upon five plus क्या है cos inverse x प्यारे बच्चो ऐसी कंडिशन में theta अगर lies करता हो minus five by two से plus five by two के अंतरगत तो फिर आप इसको direct theta लिख सकते हो क्यों because sine inverse sine theta equal to theta तो प्यारे बच्चो ध्यान दें तो हमारे पास result क्या मिला pi by two अब एक काम करिए कि cos inverse x को तो यहीं रहने दीजिए या फिर एक काम कर लो sine inverse x को तो आप यहीं रहने दीजिए sine inverse क्या है one upon five equal में क्या है pi by two जब आप इसको इधर ले जाओगी तो क्या हो जाएगा किसाब cos inverse x और प्यारे बच्चो ध्यान दो हलका सा धुंदला सा तुम्हें याद भी आ रहा होगा क्या कि यह value कहां से because sine inverse x हो plus cos inverse x हो तो क्या होता था pi upon two और यहां से अगर मैं आपसे भूल दूँ कि sine inverse x क्या होगा तो यह हो जाएगा pi upon two minus का cos inverse x हो जाएगा तो इतने की इस value का result क्या है sine inverse x मतलब मैं इतने को क्या लिख सकता हूँ कि यह तो चल रहा है sine inverse one upon five यहां पर क्या आ जाएगा sine inverse x दोनों x से हो गए इसका मतलब मैं इने मिटा देता हूँ फिर क्या होगा कि sine inverse x equal to आ गया आपका sine inverse one upon five तो x equal to क्या होगा जब यह inverse इदर जाएगा तो cancel हो जाएगा inverse क्या बचेगा कि बच्वक्त sine और अंदर क्या चल रहा है sine inverse one upon five ऐसी condition में x equal to क्या बचा one upon five x का जो result आया वो क्या आया प्यारे बच्चो one upon five